RRB JE का एग्जाम देके सेलेक्ट होते हैं तो आपको कितना पैसा मिलता है, कौन-कौन सी सुविधाएं आप लोगों को गवर्नमेंट के द्वारा दी जाती हैं। ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, सत्ताईस सौ रुपये। ये टोटल जब आप कैलकुलेट करेंगे तो ये सत्तर हजार पांच सौ तीस रुपये बनेगा। अलग-अलग ब्रांचेस के अकॉर्डिंग भी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं जिनकी वर्किंग प्रोफाइल अलग-अलग होती है। आपको ट्रेनिंग के दौरान बेसिक पेमेंट और आपका डीएनएस अलाउंस दिया जाता है, यानी कि महंगाई भत्ता दिया जाता है, सिर्फ ये दो ही अमाउंट मिलते हैं। Your account is credited with this amount और नीचे लिखा हो RRB JE railway recruitment board. कितना बढ़िया लगता है ना। उससे भी ज्यादा अच्छा पता है कब लगता है? जब आपके पेरेंट्स उस मैसेज को देखेंगे और आप एकदम सीना चौड़ा होके दिखाओगे उस मैसेज को। ये सबको अच्छा लगता है, लेकिन मेहनत भी उतनी ही करनी होती है। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, अगर आप RRB JE का एग्जाम देके सेलेक्ट होते हैं तो आपको कितना पैसा मिलता है, कौन-कौन सी सुविधाएं आप लोगों को गवर्नमेंट के द्वारा दी जाती हैं, डीएनएस अलाउंस क्या होता है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस क्या होते हैं, इसके अलावा और कौन-कौन सी कटौतियां, कौन-कौन से डिडक्शन आपको आपके सैलरी में देखने को मिलेंगे। चलिए शुरू करेंगे इस वीडियो को। तो ध्यान रखिएगा, आपकी ट्रेनिंग के दौरान जो आपको पैसे मिलते हैं और जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो पहली बात तो एक डाउट रहता है कि सर ट्रेनिंग के दौरान क्या पैसा मिलता है। बिल्कुल, आपको ट्रेनिंग के दौरान बेसिक पेमेंट और आपका डीएनएस अलाउंस दिया जाता है, यानी कि महंगाई भत्ता दिया जाता है, सिर्फ ये दो ही अमाउंट मिलते हैं। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो उसमें आपको डीएनएस अलाउंस भी दिया जाता है, बेसिक पेमेंट आपको मिलती है, इसके अलावा आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलते हैं और आपको एचआरए यानी कि होम रेंटल अलाउंस भी, अलाउंसेस भी दिए जाते हैं। एक एक करके समझेंगे, लेकिन सैलरी स्लिप अगर दिख जाए तो और ज्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी। देखिए यहां पे एक सेलेक्टेड कैंडिडेट जो कि अभी रेलवे में जूनियर इंजीनियर की पोस्ट पर पोस्टेड हैं और कौन से डिपार्टमेंट में, कौन से जोन के अंदर, तो देखेंगे ध्यान से इसको। ये सैलरी स्लिप है इलाहाबाद जोन की, ये देख सकते हैं आप लोग, लिखा हुआ है इसमें इलाहाबाद कंस्ट्रक्शन, और ये सितंबर ऑफ सितंबर मंथ की 2024 की पे स्लिप है। और डिपार्टमेंट की बात करें तो इनका डिपार्टमेंट है electrical department, JE in the electrical department. यहां पे अगर ध्यान से देखा जाए तो what is the gross pay. Gross pay होता है कटौती से पहले आपको कितना पैसा टोटल आपके हिस्से का है, तो ये सत्तर हजार पांच सौ तीस रुपए। इसमें कुछ डिडक्शन है कि टोटल जो डिडक्शन होंगे वो यहाँ पे छह हजार पंद्रह रुपए हैं और इसके आधार पर आपके अकाउंट में जो टोटल पैसा क्रेडिट होने वाला है वो होगा चौसठ हजार पांच सौ पंद्रह रुपए। अब इसका एक बार हम लोग ब्रेकडाउन देख लेते हैं कि कौन-कौन सी ये जो टोटल पैसा हमारा बना, कहां पर कितना पैसा दिया गया। आपकी जो बेसिक पे यहाँ पे है that is उनतालीस हजार नौ सौ रुपए, इसी का लगभग पचास परसेंट आपको डीएनएस अलाउंस दिया जाता है और ये हुआ उन्नीस हजार नौ सौ पचास रुपए।
जब और ये ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद की पे स्लिप है, इसमें एचआरए भी आपको दिया गया है और ये एचआरए अलग अलग जो आपके स्टेट होते हैं, अलग अलग tier one city, tier two city, tier three city में लगभग नाइन परसेंट, इसके अलावा एटीन परसेंट और ट्वेंटी सेवन परसेंट आपको दिया जाता है। उसके आधार पर इनको सात हजार नौ सौ अस्सी रुपए मिले हैं। और सबसे लास्ट में ट्रांसपोर्ट अलाउंसेज जो इनको दिया गया है ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, सत्ताईस सौ रुपये। ये टोटल जब आप कैलकुलेट करेंगे तो ये सत्तर हजार पांच सौ तीस रुपये बनेगा। अब इसमें से कुछ कटौतियां जो कि छह हजार पंद्रह रुपये यहाँ पे दिखाया गया है, जिसमें तीस रुपये रेलवे एम्प्लॉय इंश्योरेंस स्कीम के तहत काटे गए और new pension scheme NPS scheme tier one के लिए पांच हजार नौ सौ पचासी रुपए। इस तरीके से टोटल बनते हैं छह हजार पंद्रह रुपए। और नेट पे जो आपके अकाउंट में यहाँ पे क्रेडिट होगा, यानी कि टोटल अमाउंट ये है, इसमें से छह हजार पंद्रह डिडक्ट करने के बाद में आपके अकाउंट में क्रेडिट होंगे चौसठ हजार पांच सौ पंद्रह रुपए। रेलवे में बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, अलग अलग ब्रांचेस के अकॉर्डिंग भी अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं जिनकी वर्किंग प्रोफाइल अलग अलग होती है। जो आपके फील्ड जॉब होते हैं उनकी सैलरी थोड़ी सी ज्यादा होती है, जो ऑफिस वर्क होते हैं उनकी salary compare to the field job थोड़ी सी कम होती है। तो सैलरी का वेरिएशन आपको हर किसी एम्प्लॉय के पे स्लिप में देखने को मिलेगा। जब आप सेलेक्ट होंगे तभी वो डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो फ्रेंड जो किसी दूसरे डिपार्टमेंट में है उसकी सैलरी कुछ अलग होगी और आपकी सैलरी कुछ अलग होगी। यहाँ पे एक चीज और ध्यान देंगे कि टोटल इन्होंने तीस दिन काम किया है और ये कंप्लीट मंथ की सैलरी है। और ये यहाँ पे बताया गया वेतन रहित दिन, यानी कि कितने दिन तक काम नहीं किया, तो यहाँ पे लिखा है जीरो, मतलब इन्होंने पूरे मंथ पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पे सर्व किया है रेलवे को। अब एक और बात मैं आपसे कर लेता हूं, जब आप बेसिक पे की बात करते हैं, मतलब जब आप आरआरबी में दो हज़ार चौबीस में अगर सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपको दो चीजें मिलेंगी। जब आप ट्रेनिंग के दौरान बात करेंगे तो ट्रेनिंग में आपको दो चीजें प्रोवाइड कर दी जाती हैं। पहला आपको बेसिक पे दिया जाता है, बेसिक पे, और दूसरा आपको दिया जाता है डीए। सिर्फ ये दो चीजें आपको मिलती हैं। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है, आफ्टर ट्रेनिंग, तो आफ्टर ट्रेनिंग आपको आपकी अलग अलग tier one, tier two, tier three city के आधार पर और डीएनएस अलाउंसेस भी मिलेगा। तो यहाँ पे क्या क्या मिलेगा वो एक बार देखते हैं। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आपको बेसिक पे तो मिलेगा ही। अब बेसिक पे के आधार पर आपको डीए भी दिया जाएगा जो कि पहले भी आपको मिल रहा था। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आपको एचआरए भी प्रोवाइड किया जाएगा, हाउस रेंटल अलाउंसेस, और उसके अलावा आपको टीए यानी कि ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस भी किए जाएंगे। तो ये आपको मिलता है ट्रेनिंग के बाद में और ये आपको मिलेगा ट्रेनिंग से पहले। तो भाई रेलवे एक बहुत ही रेप्यूटेड डिपार्टमेंट है। अगर आप इस डिपार्टमेंट में जॉब करना चाहते हैं, आपका ड्रीम जॉब है अगर ये, तो मेहनत बहुत ज्यादा करनी होगी। पचास दिन सिर्फ बचे हुए हैं, मेहनत कीजिए, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए और उसके बाद में देखिए रेलवे आपको कितनी बेहतरीन सुविधाएं प्रोवाइड कराता है। अगर आप मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे अभी तक नहीं कनेक्टेड हैं, so this is my official Telegram channel Devesh sir pw. यहाँ पे आप अपनी क्वेरी भी ड्रॉप कर सकते हैं। और अगर आपको ये सैलरी स्लिप या इससे रिगार्डिंग जो भी हमने डिटेल बातें की इस वीडियो के अंदर, अगर आप वो इनका पीडीएफ चाहते हैं तो आप मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then take care, thank you so much.